जय माता दी। हमने नेपच्यून की बात कर ली, हमने यूरेनस की बात कर ली, अब हम बात करते हैं प्लूटो की, अर्थात yam grah. भारतीय ज्योतिष में इनको स्थान नहीं मिलता है। अक्सर आप देखेंगे कि इन, इनके बारे में कहीं चर्चा भी नहीं की जाती है। केवल नौ ग्रहों की बात की जाती है, जिसमें दो छाया ग्रह राहु केतु भी आ जाते हैं, लेकिन प्लूटो की बात नहीं होती। इसका क्या कारण है, ये हमने आपको पहले ही बताया हुआ है। अब आइए जानते हैं कि प्लूटो का उपयोग कुंडली में किस हद तक हो सकता है और जो पश्चिमी ज्योतिष है इनका प्रयोग क्यों करते हैं। और भारतीय ज्योतिष भी इनका प्रयोग करता है, लेकिन इसका इफेक्ट कम होने के कारण हम इनको निगलेक्ट करते हैं। ठीक है, सबसे पहले प्लूटो के बारे में। pluto grah सबसे नया ग्रह माना जाता है, नए ग्रहों में से एक, लेकिन सबसे दूर है। इतना दूर है कि सूर्य से इतना दूर है कि एक चक्कर लगाने को उसको 242 वर्ष लगते हैं। आप, आप अपनी आयु समझिए, 60 साल, 70 साल, 80 साल, या दीर्घायु हुई तो 100 साल। अब 242 साल तो कोई जीवित नहीं रह सकता है, तो प्लूटो का क्या प्रभाव है? ऑलमोस्ट नल। तो एक राशि में 242 भागे बारह वो 21 वर्ष रहता है, लगभग 21 वर्ष, बहुत लंबा समय है। यानी हम प्लूटो का आधा चक्कर भी नहीं लगा पाते हैं, चौथाई चक्कर भी बड़ी मुश्किल से लगा पाते हैं। अब अगर ज्योतिष की बात करें तो प्लूटो किसका कारक है? ये शरीर और आत्मा के संबंधों को तोड़ने का कारक है, या यूं कहे कि गुप्त शक्तियां या षड्यंत्र का कारक है। ये विनाशक या उद्धारक शक्ति का भी कारक बन सकता है। ये जीवन से मृत्यु के गूढ़ रहस्यों का संबंध का भी कारक है। अगर प्लूटो शुभ है तो ये बहुत ही इतिहास में दीर्घकालीन प्रभाव छोड़ सकता है, जैसे कि कुछ गुप्त रहस्य खजानों से रिलेटेड आपको जानकारी दे सकता है। वैसे कहा जाता है कि मानसिक चिकित्सा में भी प्लूटो का एक मुख्य रोल होता है, लेकिन अगर ये अशुभ है तो व्यक्ति गुप्त अपराधों में भी लिप्त हो सकता है, माफिया हो सकता है, गिरोह से जुड़ा हो सकता है और नुकसान भी दे सकता है, क्योंकि यम का कारक है। यम आपको पता है, यम तो सजा ही देगा, उनका काम ही वही है, लेकिन ये अंधकार का प्रतीक भी है। लेकिन इफेक्ट बहुत स्लो है। यही कारण है कि भारतीय ज्योतिष में इनको तुलनात्मक रूप में या किसी भी रूप में स्थान नहीं देते। सबसे स्लोएस्ट है, सबसे स्लोएस्ट मतलब ज्योतिष गणना में वर्ल्ड वाइड जितने ग्रह प्रयोग किए जाते हैं उसमें प्लूटो सबसे स्लोएस्ट है। इसका इम्पैक्ट इतना स्लो है कि आप विचार भी नहीं कर सकते।
और कहीं ना कहीं इनका संबंध शिवजी से भी तुलनात्मक रूप में से रूप से होता है। तो अगर आप शनि की पूजा करते हैं तो प्लूटो अपने आप शांत हो जाएंगे। हालांकि प्लूटो का जो कर्म क्षेत्र है या प्लूटो का जो इफेक्ट है वो शनि जैसा नहीं है, वो अलग है, थोड़ा अलग है, लेकिन हाँ, शनि के अधीन भी माना जा सकता है प्लूटो। इसलिए कोई चिंता वाली बात प्लूटो की नहीं होती और प्लूटो सबसे स्लोएस्ट है। शनिदेव तीस वर्ष लेता है एक साइकिल लगाने को, जबकि प्लूटो दो सौ बयालीस वर्ष, आठ गुना ज़्यादा स्लो, आप समझ सकते होंगे। जय माता दी।